तो सत्ता के महासंग्राम में अब वोटिंग खत्म होने का समय हो चला है, बस कुछ ही देर की बात है। जी हां, दिन भर सुबह सात से लेकर शाम छह बजे तक का वोटिंग समय जो तय किया गया था सत्ता के महासंग्राम का दूसरा चरण, चरण अट्ठासी सीटों पर आज वोटिंग हुई और इसमें बड़े-बड़े दिग्गजों की साख दांव पर लगी थी, चाहे वो hema malini की बात हो, चाहे वो rahul gandhi की बात हो या और दूसरे दिग्गजों की बात हो। मध्य प्रदेश की छह सीटें और छत्तीसगढ़ की तीन सीटें भी इसमें शामिल। मध्य प्रदेश में bjp के प्रदेश अध्यक्ष खजुराहो से चुनाव में मैदान में खड़े हुए हैं, तो छत्तीसगढ़ की राजनांदगांव सीट से भी Congress की तरफ से पूर्व सीएम जो हैं वो मैदान में उतरे हुए हैं। लेकिन वोटिंग जो है अब बस कुछ ही देर में खत्म होने वाली है, क्योंकि छह बजे का वक्त बिल्कुल करीब है, कुछ ही देर में वोटिंग खत्म होने वाली है। बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, मध्य प्रदेश की छह सीटों पर और छत्तीसगढ़ की तीन सीटों पर वोटिंग जो है अभी चल रही है और कुछ ही देर में यह खत्म हो जाएगी, क्योंकि छह बजने में कुछ मिनटों का वक्त ही अब बाकी रह गया है, केवल दो मिनट बाकी रह गए हैं। और जैसे ही ये दो मिनट पूरे होंगे, जो मतदान केंद्र हैं वहां के गेट बंद कर दिए जाएंगे। अभी तक जो वोटर्स यहां पर पहुंच चुके होंगे या छह बजे के पहले पहुंच जाएंगे, उनको मताधिकार का इस्तेमाल करने का मौका मिलेगा। लेकिन अब छह बजने में केवल दो मिनट का वक्त बाकी, वोट डाला है, सेल्फी आप भेजिए, हम आपको दिखाएंगे भी। लेकिन जनता ने प्रत्याशियों की किस्मत तय कर दी है अट्ठासी सीटों पर। और अपडेट आपको दे देते हैं, छह बजे का वक्त है और एक घंटे पहले का वोटिंग परसेंटेज जानना बेहद जरूरी है। मध्य प्रदेश में छह सीटों पर वोटिंग हो रही है और चौवन दशमलव पांच आठ फीसद मतदान पांच बजे तक दर्ज किया गया है। यह मध्य प्रदेश का वोटिंग परसेंटेज बता रहे हैं। छत्तीसगढ़ का अगर वोटिंग परसेंटेज की बात करें तो पांच बजे तक बहत्तर दशमलव एक तीन फीसद मतदान दर्ज हुआ छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में दूसरे चरण में वोटिंग बहुत जमकर देखी गई, तीन सीटों पर वोटिंग हुई, महासमुंद, रा, राजनांदगांव और कांकेर। और दूसरे चरण की वोटिंग खत्म हो गई है। बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, दूसरे चरण के लिए वोटिंग खत्म हो गई, छह बज चुके हैं और छह बजते ही वोटिंग खत्म हो चुकी है। यहां पर जो लोग मतदान केंद्र में होंगे उनको पहले ही टोकन बांट दिए जाएंगे और इसके बाद और लोग जो हैं अब मतदान केंद्र पर पहुंचकर वोट नहीं डाले, डाल पाएंगे अगर बाकी रह गए हैं तो, क्योंकि छह बजे का समय था, सुबह सात से शाम को छह बजे तक वो वोटिंग चली। छत्तीसगढ़ की तीन सीटों पर, मध्य प्रदेश की छह सीटों पर और पूरे देश भर के अलग-अलग राज्यों में चाहे बिहार की बात कर ली जाए, केरल की बात कर ली जाए, उत्तर प्रदेश की बात कर ली जाए, मध्य प्रदेश की बात कर ली जाए, राजस्थान की बात कर ली जाए, छत्तीसगढ़ की बात कर ली जाए या पूर्वोत्तर के राज्यों की बात कर ली जाए, वोटिंग खत्म हो चुकी है। छत्तीसगढ़ की तीन सीट, मध्य प्रदेश की छह सीटों पर वोटिंग समाप्त हो चुकी है और इसी के साथ प्रत्याशियों की किस्मत जो है ईवीएम में कैद हो चुकी है। कतार में खड़े हुए लोग वोट कास्ट कर पाएंगे, वोट डाल पाएंगे, लेकिन अब नए लोग अंदर दाखिल उनको होने ही नहीं दिया जाएगा। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, वोटिंग समाप्त हो गई दूसरे चरण की। पहले चरण में 102 सीटें थी, दूसरे चरण में 88 सीटें जहां पर वोटिंग हुई और कतार में खड़े लोग वोट दे सकते हैं, उनकी बारी आएगी। अब आपको बता देते हैं कि क्या कुछ वोटिंग परसेंटेज पांच बजे तक का दर्ज किया गया है। पांच बजे तक MP में चौवन दशमलव पांच आठ फीसद मतदान, छत्तीसगढ़ में बहत्तर दशमलव एक तीन फीसद मतदान, दमोह में तिरपन दशमलव छह छह फीसद मतदान दर्ज हुआ है। होशंगाबाद की बात करें तो तिरसठ दशमलव चार चार फीसद मतदान हुआ है। खजुराहो में बावन दशमलव नौ एक फीसद मतदान दर्ज किया गया। रीवा में पैंतालीस दशमलव शून्य दो फीसद मतदान दर्ज हुआ। सतना में पचपन दशमलव पांच एक फीसद मतदान हुआ दर्ज। पांच बजे तक का यह आंकड़ा आपको बता रहे हैं। टीकमगढ़ की बात करें तो सत्तावन दशमलव एक नौ फीसद मतदान हुआ यहां पर। कांकेर में बहुत अच्छा वोटिंग परसेंटेज रहा है, तिहत्तर दशमलव पांच शून्य फीसद। राजनांदगांव में भी अच्छा वोटिंग परसेंटेज देखने को मिला, यहां पर इकहत्तर दशमलव आठ सात फीसद मतदान हुआ और ये वोटिंग परसेंटेज शाम पांच बजे तक का है। इसके बाद एक घंटे की वोटिंग बाकी रही और अभी आपको बता रहे हैं कि छह बजे वोटिंग समाप्त हो चुकी है। प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद हो चुकी है, लेकिन एक घंटे का और वोटिंग प्रतिशत जो रहेगा वो जाहिर सी बात है कि ओवरऑल वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाने का काम करेगा। लेकिन देखिए, हम आपको अभी का और पिछली बार का वोटिंग परसेंटेज का कंपैरिजन भी बता रहे हैं, जिसमें काफी अंतर देखा जा रहा है। अब यह अंतर क्यों है, यह एक बड़ा सवाल है, क्योंकि पहले चरण में भी यह अंतर देखा गया और दूसरे चरण में भी यह अंतर देखा गया। हालांकि राजनांदगांव छत्तीसगढ़ की अगर सीटों की बात कर ली जाए तो महासमुंद, राजनांदगांव और कांकेर में अगर पिछला और इस बार का वोटिंग प्रतिशत देखा जाए तो कमोबेश करीब करीब बराबर बैठ रहा है। लेकिन मध्य प्रदेश की अगर सीटों का, की बात की जाए तो उसमें अंतर नजर आ रहा है, चाहे वो रीवा की बात हो या फिर सतना की बात हो। रीवा में भी अभी तक जो वोटिंग परसेंटेज दर्ज हुआ है वो 45 के आसपास हुआ है।
सतना में पचपन हुआ है पांच बजे तक, जबकि पिछली बार रीवा में साठ फीसद और सतना में सत्तर फीसद के आसपास मतदान हुआ था। तो ये पंद्रह फीसद का जो गैप है ये क्यों है? कुछ एक परसेंटेज इसमें बढ़ भी सकता है, जाहिर सी बात है कि कुछ एक परसेंटेज, क्योंकि एक घंटे की वोटिंग का जो परसेंटेज है, प्रतिशत है, वो अभी निकलकर सामने आना बाकी है। लेकिन फिर भी सवाल यही उठ रहा है कि ये वोटिंग प्रतिशत जो है पिछली बार के मुकाबले को क्यों नहीं छुपाया, पिछली बार से क्यों नहीं छुपाया, ये एक बड़ी बड़ा सवाल है। और हमारे साथ हमारे सहयोगी भी जुड़े हुए हैं और साथ ही साथ हमारे साथ दो खास मेहमान भी जुड़े हुए हैं। दोनों खास मेहमानों का हम पहले स्वागत कर लेते हैं। सत्यव्रत जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सर आपका बहुत स्वागत, वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर जुड़े हुए हैं। और इसके साथ राजीव चक्रवर्ती जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजीव जी आपका भी बहुत स्वागत। और हमारे दो सहयोगी जुड़े हुए हैं, पहले उनसे ग्राउंड रिपोर्ट ले लेते हैं। खजुराहो की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि खजुराहो में हमारे सहयोगी शैलेंद्र मौजूद हैं। और शैलेंद्र, सुबह वोटिंग का प्रतिशत जो है, उत्साह जो है, उन लोगों में अच्छा खासा देखने को मिल रहा था, लेकिन शाम होते होते खजुराहो बावन फीसद पर ही है अभी। और एक ये पांच बजे तक का वोटिंग परसेंटेज है, एक घंटे का और बाकी है, लेकिन क्या एक घंटे में, आखिर के एक घंटे में लोगों की भारी भीड़ या कतारें देखने को मिली क्या?
देखिए, हम खजुराहो के जिस बूथ पर हैं यहाँ पर वोटिंग पूरी तरीके से थम चुकी है और किसी भी तरह की अब कोई लाइन नहीं लगी है। इक्का दुक्का जो वोटर्स थे वो आराम से वोट डाल रहे हैं। तो यहाँ एक कुछ ही टोकन दिए गए हैं। तो एक बात तो साफ है कि शाम पाँच बजे तक का जो बावन फीसदी का आंकड़ा था, माना जा रहा है आखिरी के एक घंटे में वो तीन से चार प्रतिशत और बढ़ सकता है। तो छप्पन प्रतिशत और ज़्यादा से ज़्यादा अगर और कुछ पाँच दो परसेंट बढ़ता है तो अट्ठावन फीसदी तक ये वोट परसेंट जाएगा। तो निश्चित ही खजुराहो की क्योंकि सबसे हॉट सीट मानी जा रही थी, लेकिन यहाँ पर एक चुनाव एक नीरस हो चुका था क्योंकि जो Congress समर्थित इंडी गठबंधन समर्थित जो उम्मीदवार थी मीरा यादव, वो उनका पर्चा निरस्त हुआ था। तो यहाँ पर आरबी प्रजापति को इंडी गठबंधन ने समर्थन दिया था। तो यहाँ निश्चित ही चुनाव एक काफी नीरस हो चुका था। लेकिन ऐसा माना जा रहा था bjp की जिस तरह की स्ट्रेटजी थी, जिस तरह का दूसरे चरण का प्रचार किया गया कि ज्यादा से ज्यादा वोटर्स वोट डालें, घर से निकले। तो सुबह की हम बात करें तो दोपहर तक यहाँ पर काफी बयालीस फीसदी तक दोपहर तीन बजे तक मतदान प्रतिशत चला गया था। तो अच्छा माना जा रहा था, काफी लोग निकल भी रहे थे। लेकिन उसके बाद से एकदम से सिलसिला ये हुआ कि वोटर्स का आने का थम गया और सिलसिला इस थमने के बाद का असर है कि अभी तक बावन फीसदी जो पाँच बजे की सूचना थी और एक घंटा माना जाए तो पाँच से छः प्रतिशत और बढ़ा तो अट्ठावन फीसदी। तो निश्चित ही पिछले चुनाव की अगर तुलना की जाए, 2019 का जो चुनाव था उस समय अड़सठ फीसदी वोट खजुराहो में डले थे और एक बम्पर जीत bjp को मिली थी, पाँच लाख वोट की जीत। तो निश्चित ही बड़ा एक अंतर है। अब ये सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिर दस प्रतिशत अगर खजुराहो में वोट गिर रहा है, वोट परसेंट कम हुआ है, तो इसका ट्रेंड क्या है?
हम्म।
ये क्या bjp को नुकसान पहुंचा रहा है या फिर ये आ, कुछ और ही इशारा कर रहा है?
लेकिन सिर्फ खजुराहो में नहीं, नहीं केवल शैलेंद्र खजुराहो में नहीं, रीवा की बात करें, सतना की बात करें, वहां का वोटिंग परसेंटेज भी पिछली बार से कम ही नजर आ रहा है।
तो इशारा अभी संकेतों में।
शाम पांच बजे तक का हम वोटिंग परसेंटेज आपको बता रहे हैं, सभी दर्शकों को ये हम बता दें, एक घंटे का वोटिंग परसेंटेज जो है वो अभी बाकी है। लेकिन इस वक्त चलते हैं छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ से कांकेर से हमारे सहयोगी खेम नारायण हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और खेम नारायण, ये हम देखें इस बार, पिछली बार अगर बस्तर का हिसाब देखें तो पिछली बार बस्तर की भी वोटिंग उतनी हुई जितनी पिछली बार दर्ज की गई थी, बहुत ज्यादा फर्क नहीं था, थोड़ा सा ज्यादा आंकड़ा नजर आया। लेकिन कांकेर जो है ऐसा लग रहा है कि पिछली बा-, पिछली बार जो वोटिंग परसेंटेज था चौहत्तर के आसपास, उसको क्रॉस कर जाएगा। बम्पर वोटिंग हुई है नक्सल अंचल में।
जी बिल्कुल, नक्सल अंचल से वोटिंग बहुत हुई है इस बार। जो है जिस प्रकार से नक्सलवाद के खात्मे की बात जो राज्य सरकार ने की है और हाल ही में जो है उनतीस नक्सली जो हार्डकोर नक्सली हैं उनके मारे जाने के बाद जो है उस नक्सल प्रभावित क्षेत्र में लोगों के मन से जो है डर और भय निकल गया है और निर्भीक होकर जो है मतदान केंद्रों में वो मतदान करने भी पहुंचे हैं और पर्याप्त सुरक्षा बल जो है उन क्षेत्रों पर लगाया गया था और नौ जो घोर नक्सल प्रभावित जो मतदान केंद्र बनाए गए थे वहां से जो है मतदान कराकर जो है सुरक्षा बल के जवानों ने मतदान दल को अब अंतागढ़ में सुरक्षित पहुंचा दिया है और कुछ देर बाद जो है अंतागढ़ से वो मतदान दल जो है स्ट्रांग स्ट्रांग रूम में पहुंच जाएगा। और इस बार जो देखा गया है कि जो नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में बढ़ चढ़कर जो है लोगों ने मतदान में हिस्सा लिया है। हालांकि कांकेर लोकसभा के जो चार विधानसभा हैं, केशकाल, कांकेर, अंतागढ़ और भानुप्रतापपुर, यहाँ पर सात बजे से तीन बजे तक ही वोटिंग मतदान हुआ था, मतदान का समय रखा गया था और बाकी।
यही तो बात है, यही, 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 यही तो अच्छी बात भी है, यही तो बात है, ये यही गौर करने वाली बात है कि चार जगहों पर वोटिंग का टाइम जो है तीन बजे तक रखा गया। भीषण गर्मी हो रही थी, ये भी हमने देखा, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने बढ़ चढ़कर वोटिंग की और इसीलिए यहां पर वोटिंग परसेंटेज जो है चौहत्तर के आसपास अभी नजर आ रहा। हो सकता है कि ये बढ़ जाए, पिछला रिकॉर्ड भी टूट जाए। बहुत अच्छी बात है। राजीव चक्रवर्ती साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास चलते हैं। राजीव जी, छत्तीसगढ़ में वोटिंग परसेंटेज पिछली बार को छूता या बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्या कहेंगे?
ये देखिए, जो नक्सलियों का इनकाउंटर हुआ है, जो नक्सलवाद के ऊपर जो पिछले तीन महीने में जो हम विजय पाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कैंप हम बना रहे हैं, जो सर्चिंग ऑपरेशन कर रहे हैं, उससे थोड़ी सी लोगों, गांव के लोगों में बहुत आशाएं बंधी है। और जो डबल इंजन की सरकार है, नीचे हम हैं, ऊपर मोदी जी की सरकार है, जो सामंजस्य हो रहा है, जो विकास के काम हो रहे हैं, मतदाताओं में एक, एक अभूतपूर्व उत्साह है। और आपको एक बात विशेष करके मैं बताऊंगा, जो नव मतदाता हैं, जो पहली बार वोटिंग कर रहे हैं या जो दूसरी बार वोटिंग कर रहे हैं, उनका भी परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। मैं खुद भी कांकेर लोकसभा के क्षेत्र से जुड़ा हुआ था, लगातार वहाँ घूम रहा था। तो ऐसे ऐसे जंगल के क्षेत्र हैं जहाँ के लोगों का विशेष उत्साह नहीं रहता, वो लोग भी इस बार पूछ रहे थे कि हमारा मतदान केंद्र कहाँ पर है, पिछले बार थोड़ी दूर में था।
हम्म।
चुनाव आयोग को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा आपके लोकप्रिय चैनल के माध्यम से। कुछ विसंगतियाँ थी जो पास के गाँव के लोग हैं ना, बहुत दूर जाना पड़ता था, वो उन चीज़ों को इस बार बहुत अच्छा किया गया है।
हम्म। हम्म।
जो जहाँ पर था गांव के अंदर ही जो स्कूल होती है वहाँ पर वो किया गया, मतदान केंद्र बनाया गया है। तो कुल मिलाकर जो नई आशा है। और आपको एक बात और बताना चाहूँगा जो बहुत महत्वपूर्ण है, उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर आज तक हम हारे नहीं हैं, और मैं तो ये कहता हूँ 2024 के बाद हम कभी हारेंगे नहीं।
हाँ। हाँ।
इस प्रकार से जो विकास की गाथा लिखी गई है, जो छोटे-छोटे काम किए जा रहे हैं, चाहे खेतीहर मजदूर हैं या तेंदूपत्ता के मजदूर हैं।
ये तो बड़ा दावा कर दिया सर आपने, ये तो बहुत बड़ा दावा कर दिया, हारेंगे नहीं।
जी।
ठीक है, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, लेकिन ऐसा कैसा गजब कॉन्फिडेंस है। फिर Congress की बात याद आ जाती है।
जी।
Congress ये कहती है कि साहब 2024 के बाद इलेक्शन ही नहीं होगा, ऐसा तो ये, ये कहीं <laughs> उसी की तरफ तो नहीं कह रहे राजीव जी आप?
जी। नहीं, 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 वो, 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 वो नहीं, नहीं, वो इसलिए कहते हैं कि उन्होंने आपातकाल लगाया था। कहते हैं ना कि सावन के अंधे को हरा ही हरा नजर आता है, तो आपातकाल लगाने वाले पार्टी और जो पार्टी सौ बार चुनी हुई पार्टियों को बर्खास्त कर देती थी, चुनी हुई सरकारों को, तो उनको लगता है कि ये जो सरकार अच्छा काम कर रही है वो आपातकाल की ओर जा रही है, वो संवैधानिक संकट पैदा करेगी।
हम्म।
भाई आप बता दीजिए, अटल जी की सरकारें रही पाँच साल, तेरह साल तेरह महीने, उसके बाद भी, और जनता पार्टी की भी सरकार रही, हमारी सरकार रही दस वर्षों में।
हम्म।
तो ये जो Congress के इतर जो सरकारें रही उसने कब कौन से लोकतंत्र मूल्यों को नहीं माना?
हम्म।
जितने भी निर्णय सुप्रीम कोर्ट में हमारे खिलाफ निर्णय हुए हमने सहर्ष स्वीकार किया, जहां आलोचना हुई हम उस आलोचनाओं को स्वीकार किया, उसको ठीक करने की कोशिश की।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन Congress पार्टी के पास अब न नीति है, न नियत है, न मुद्दा है।
हम्म।
तो मुद्दा वो नया श्री गुफा छोड़े कि संविधान की रक्षा करनी है तो भाजपा को वो-, वोट मत डालो।
हम्म। चलिए ठीक, हाँ।
तो ये बातें अब लोग सिरे से खारिज कर दिए हैं।
हाँ, मेरे पास, हाँ। हाँ ठीक है, सिरे से खारिज कर दिया। मेरे पास एक सवाल आप ही के लिए और है, लेकिन उसके पहले मैं सत्य प्रकाश जी के पास जाऊंगा और उनसे मैं समझूंगा। सर, ये वोटिंग परसेंटेज का ये जो ट्रेंड बदला है, ये जो चीज़ें बदल रही हैं, ये क्या बता रही हैं मध्य प्रदेश में ख़ास तौर पर? क्योंकि पिछली बार भी मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ में कुछ अलग ही नजर आ रहा है। छत्तीसगढ़ में पिछली बार बस्तर में जितना वोटिंग परसेंट छियासठ के आसपास था, उससे थोड़ा सा बढ़ा हुआ नजर आया। इसके अलावा छत्तीसगढ़ की तीन सीटों पर अभी जो वोटिंग परसेंटेज पांच बजे का आया वो करीब करीब ऐसा लगता है कि पिछली बार को छू जाएगा, इससे थोड़ा सा क्रॉस कर जाएगा। लेकिन मध्य प्रदेश में ऐसा नहीं हो रहा। मध्य प्रदेश में ऐसा लगता है कि हर सीट पर कमोबेश दस फीसद का अंतर पिछली बार से इस बार नजर आ रहा है। ऐसा क्यों?
हमने मध्य प्रदेश की दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज, पहली खजुराहो, दूसरा टीकमगढ़।
हम्म।
खजुराहो और टीकमगढ़ की 2014 में जो वोटर्स टर्नआउट था वो अराउंड 50 टू 52 परसेंट था।
हम्म।
इसमें जबरदस्त फ्लो आया और 16 से 17 या 18 परसेंट तक वोटर टर्नआउट 2019 में रिपोर्ट किया गया।
हम्म।
देखिए, एक चीज जरूर है कि जो इलेक्टोरल बिहेवियर है, यानी वोटर्स का जो बिहेवियर है इलेक्ट कर, करने का या वोट करने का या अपने फ्रेंचाइजी का प्रयोग करने का, उसके आधार पर अब ये तो बिल्कुल नहीं कहा जा सकता कि उसका मूड क्या रहा होगा, इसलिए उस वो वोट करने नहीं गया या कितने लोग गए उनका मूड क्या रहा। लेकिन ट्रेंड के आधार पर, चूंकि हम जर्नलिस्ट हैं तो ट्रेंड के आधार पर ही कुछ चीजें निकालते हैं। देखिए, 2014 में जो वोटर टर्नआउट था, ना केवल मध्य प्रदेश, अक्रॉस द कंट्री, पिछले 2009 के इलेक्शन से बड़ा हुआ था।
हम्म।
आपको देखा कि भारतीय जनता पार्टी को बड़ा फायदा हुआ, लेकिन उतना ज्यादा नहीं बढ़ा था।
हम्म।
जबकि दूसरे अगर 2019 का इलेक्शन देखते हैं तो इन दो पर्टिकुलर सीट पर मैंने कहा कि 16 से 18 परसेंट तक वोटर टर्नआउट बढ़ा, बढ़ा यानी कि जीत का जो अंतर रहा वो लाखों में बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
चाहे मैं टीकमगढ़ की बात करूं या फिर खजुराहो की बात करूं, इवन होशंगाबाद की भी बात कर सकते हैं। होशंगाबाद में आप देखते हैं कि होशंगाबाद की सीट पिछले बार भारतीय जनता पार्टी ने जो लार्जेस्ट लीड थी, टॉप टेन लार्जेस्ट लीड, वो कहीं ना कहीं वहां दर्ज की गई थी।
हम्म।
राव प्रताप सिंह ने पांच लाख से अधिक वोटों से उस सीट को जीता था। तो क्या ये एंटी रूलिंग पार्टी गया, ये भी माना जा सकता है।
हम्म।
लेकिन खजुराहो का थोड़ा सा अलग है, क्योंकि खजुराहो में इंडिया ब्लॉक या Congress या समाजवादी पार्टी कोई भी इलेक्शन फ्रेम में नहीं रहा।
ठीक।
इसके कारण भी लोगों में नीरसता आ सकती है।
हम्म। ठीक है, इसके कारण लोगों में निरसता आ सकती है, लेकिन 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 और सीटों से भी यही खबरें सामने आ रही हैं।
अति उत्साह भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता भी।
जैसे रीवा की बात करें, पैंतालीस फीसद पांच बजे तक का, पिछली बार का साठ फीसद, तो ये पंद्रह फीसद कम हो गया। सतना का पिछली बार का सत्तर, इस बार का पचपन, तो यहां पर भी पंद्रह फीसद कम हो गया। रीवा चलते हैं, रीवा हमारे सहयोगी हमारे साथ वासु जुड़े हुए हैं और कुछ देर पहले, कुछ घंटों पहले उनके साथ डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल भी मौजूद थे और तब जब बात हुई थी तब उनको भी कहीं ना कहीं उनकी पेशानी पर भी ये बल पड़ रहा था वासु कि वोटर टर्नआउट जो है वो उतना अच्छा नहीं है, उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, लेकिन अभी पांच बजे तक का देखें तो पंद्रह परसेंट का डिफरेंस पिछली बार से आ रहा है। क्या लोगों के या मौसम को ही दोष दें या फिर लोगों का मिजाज कुछ और है?
बिल्कुल, देखिए जहाँ तक मैं पूरी समय जो फील्ड में रहा, रीवा में भी, सतना में भी, सतना में भी बहुत अच्छा मतदान नहीं हुआ है जैसे होना चाहिए था। और रीवा की अगर बात करें तो वहां तो पाँच बजे तक मात्र पैंतालीस फीसदी जो है वो मतदान का जो आंकड़ा है वो सामने आया। और बिल्कुल ठीक कहा आपने, राजेंद्र शुक्ल से जब हम बात कर रहे थे, डिप्टी सीएम है मध्य प्रदेश के, वो भी लगातार ये कोशिश कर रहे थे कि लोग घरों से निकलें, मतदान करें, वोटिंग प्रतिशत में जो है वो इजाफा हो, लेकिन कुछ कारण जो है वो निकलकर सामने आए हैं, जिसमें मुख्य रूप से ये बात है कि गर्मी बेतहाशा पड़ रही है, तो गर्मी के चलते एक हो सकता है फैक्टर की बहुत ज्यादा लोग ना निकले हों। दूसरी बात ये भी बताई जा रही है कि बड़ी संख्या में आज के दिन जो शादी ब्याह है वो इस क्षेत्र में है, तो कई सारे परिवार जो है वो बाहर गए हुए हैं। लेकिन सिर्फ आप गर्मी को और लोगों के बाहर आने जाने को और शादी को फैक्टर कंसीडर नहीं कर सकते। थोड़ा सा रुझान मुझे जो लगता है या इंटरेस्ट की बात जो करते हैं वोटर्स में, वो भी कम नजर आया, क्योंकि अगर इंटरेस्ट होता है, इच्छा होती है, तो आप कोशिश ये करते हैं कि ठीक है भले ही गर्मी है, वोट देना हमारी जिम्मेदारी है, हमारी प्राथमिकता है, हमें अपने देश का भविष्य किन हाथों में सौंपना है वो हमें तय करना होता है, तो फिर आप जिम्मेदारी से निकलकर थोड़ा सा संघर्ष करना पड़े, पसीना आए, चलता है।
ठीक, हाँ हाँ हाँ, नहीं, लेकिन गर्मी गर्मी के लिए इसलिए नहीं कहा जा सकता, पिछली बार भी तो गर्मी थी और हर बार गर्मी में ही चुनाव होते हैं, तो इसलिए इसको तो शायद ये कहना कि गर्मी की वजह से शायद ये बेमानी होगा। अगर लोगों को वोट देना है तो वो निकलेंगे ही निकलेंगे, ये बात सही है, अपनी आप बात दर्ज कराने के लिए निकलते हैं लोग। पन्ना से हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं संजय। संजय, वहां पर भी खजुराहो में आता है पन्ना, वोटिंग परसेंटेज अच्छा नहीं रहा है, क्या कुछ लोगों के मन में यहां पर चल रहा था?
जी, निश्चित रूप से मैं आपको बता दूं, खजुराहो सीट के अंतर्गत पन्ना और कटनी दो जगह आती हैं। कटनी की तीन विधानसभा और पन्ना की तीन विधानसभा और छतरपुर की दो विधानसभा, आठ विधानसभा मिलाकर के यह लोकसभा क्षेत्र बना हुआ है।
हम्म
निश्चित तौर पर ये जो हमारे सहयोगी बासु ने कहा कि शादी का सीजन चल रहा है, तो एक फैक्टर तो शादी का सीजन का भी रहा है।
हम्म
कई रिश्तेदारों से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं फंसा हुआ हूं और आ नहीं पा रहा हूं, आवागमन के साधन नहीं मिल रहे हैं।
हम्म
लेकिन मैं आपको यह भी बता दूं, खजुराहो लोकसभा सीट में जो विपक्ष है वो विपक्ष पूरी तरह कमजोर रहा है, विपक्ष है ही नहीं।
हम्म।
यहाँ से Congress परंपरागत से जब से देश आजाद हुआ है।
विपक्ष था ही नहीं, कमजोर की तो बात क्या ही की जाए, क्योंकि फॉर्म ही कैंसिल हो गया तो विपक्ष था ही नहीं, समर्थन ही बस देने का काम किया। दमोह चलते हैं, दमोह में आशीष हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। दमोह का भी वोटिंग परसेंटेज कम रहा है, शादी ब्याह का सीजन है माना जा सकता है, लेकिन इतना प्रतिशत का की कमी दमोह में क्यों नजर आई? लोगों से आपने बात की होगी आशीष, क्या रही लोगों की विचार, उनके क्या रहे वोटिंग के दौरान?
और निश्चित ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि दमोह का जो वोटिंग परसेंटेज है पांच बजे तक जो टर्नआउट आया है वो तिरपन दशमलव छह छह प्रतिशत आया है। और पिछले बार जो 2019 की यदि हम बात करें तो करीब पैंसठ से छियासठ प्रतिशत तक मतदान हुआ था। तो एक घंटे का जो भी अभी जो वोटिंग परसेंटेज आना है उसको लेकर के ज्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन जो शादी ब्याह की या गर्मी की बात करें तो दमोह का जो तापमान था वो इकतालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस आज दर्ज किया गया। शादियों की यदि बात करें तो बहुत सारी शादियां थी, क्योंकि ये लगभग लगभग आज और कल का अंतिम दौर शादियों का चल रहा है। लेकिन इसमें एक महत्वपूर्ण बात है, यदि शादियों का ये मामला होता तो दूल्हे और दुल्हन मतदान करने क्यों पहुंचते? यदि दूल्हे और दुल्हन मतदान करने पहुंच सकते हैं तो क्या जो बाराती हैं वो मतदान करने नहीं पहुंच सकते?
हम्म हम्म
एक बड़ा सवाल ये भी है। तो लोगों का टर्नआउट किस तरह से है?
हम्म
क्या वो मतदान करना नहीं चाहते? क्या वो शासन की जो योजनाएं हैं उसको लेकर के रुष्ट हैं?
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि कई तरह के जो लोग हैं वो, वो शासन की योजनाओं से जो इंस्पायर हैं उन योजनाओं की वजह से वोट कर रहे हैं। लाडली लक्ष्मी की बात आ रही है, किसान सम्मान निधि की बात कर रही है, लेकिन कई लोगों को जो जो इन योजनाओं का लाभ नहीं मिला, कहीं ना कहीं वो वोट देने नहीं निकले, ऐसा कुछ समझ में जो मतदाताओं से बात हुई तो उनका कहना था कि हमें कुछ मिलता नहीं तो हम मतदान क्यों करें।
हम्म। वोट देने अगर नहीं निकले तो भी ये, ये लोगों को समझना चाहिए, वोट नहीं दे करके आप कुछ अनोखा नहीं कर रहे हैं। वोट नहीं, वोट अगर देते और आपकी, आपकी नाराजगी भी है तब भी आप वोट दे सकते हैं। वही तो चीज है, वही तो आपकी आवाज ऐसे ही तो दर्ज होगी। नाराजगी ऐसे जताने से कि वोट देने नहीं जाना, उससे नाराजगी दर्ज नहीं होती है। ठीक है, आप हमारे साथ बने रहिए, खास मेहमान जो जुड़े हुए हैं, और वक्त यहाँ छोटे से ब्रेक का है, लौट रहे हैं जल्द।